नमस्कार, आप देख रहे हैं Khabari Lal TV News Bulletin, जिसमें हम आपको देश भर की बड़ी खबरें बताने जा रहे हैं। शुरुआत करेंगे आरजीकर मेडिकल कॉलेज के रेप केस से। बंगाल से एक बड़ी खबर सामने आ रही है कि इस वक्त ममता बनर्जी ने एक बिल पास करवाने के लिए मांग की है राजभवन में। उन्होंने कहा है कि अगर उनके इस बिल को पास नहीं किया जाएगा तो वो राजभवन के बाहर धरना देंगी। बिल में यह लिखा गया है कि जितने भी बलात्कारी हैं उनको कैपिटल पनिशमेंट मिलनी चाहिए, उनको मौत की सजा मिलनी चाहिए, उनको फांसी पर लटकाना चाहिए। दूसरी बड़ी खबर बंगाल से यह सामने आ रही है कि इस वक्त बंगाल में बीजेपी नेताओं की जान खतरे में है। आपको बता दें, सुबह एक खबर मिली थी कि बीजेपी नेता के ऊपर छह राउंड ऑफ फायर की गई है, उनके ऊपर छह बार गोलियां चलाई गई हैं और गोलियां चलाने के बाद आरोपी वहां से फरार हो गया है। फिलहाल प्रशासन के ऊपर एक बड़ा सवाल उठता है कि जिस देश में विधायक ही सेफ नहीं है वहां पर आम आदमी का क्या हाल होगा। इसके साथ ही आपको यह भी बता दूं कि टीएमसी सरकार के ऊपर बीजेपी इस वक्त निशाना साध रही है। अब इस बात में कितनी सच्चाई है ये बताना बहुत ही मुश्किल है। अगली बड़ी खबर सामने ये आ रही कि एयरटेल ने अपनी म्यूजिक एप्लीकेशन को बंद कर दिया है। आपको बता दें, विंक म्यूजिक एप्लीकेशन 2014 में लॉन्च की गई थी, पर अब एयरटेल उसे बंद करने का फैसला ले रही है। उसकी पूरी तरह से एप्लीकेशन बंद कर दी जाएगी। अगली बड़ी खबर सामने ये आ रही कि एनबीसीसी के स्टॉक इस वक्त बहुत ज्यादा राइज कर चुके हैं। रॉकेट की तरह उनके स्टॉक जो है वो आसमान को छू रहे हैं। आपको बता दें, 11.48% तेजी से बढ़कर वो एक सौ अट्ठानवे तक पहुंच चुके हैं। इतनी तेजी से वो बढ़ रहे हैं। इसका कारण है कि उन्होंने डिविडेंड्स के साथ साथ बोनस शेयर देने का भी फैसला किया है। आपको बता दें, एनबीसीसी ने अपने शेयर होल्डर्स को बोनस शेयर देने का जब से ऐलान किया है तब से उनके स्टॉक बहुत ज्यादा राइज कर रहे हैं। इसके लिए इकतीस अगस्त को एक बड़ी मीटिंग भी बिठाई जाएगी। अगली बड़ी खबर सामने ये आ रही है कि जिस समय चाइना और पाकिस्तान के साथ भारत के रिश्ते अच्छे नहीं हैं, उस समय भारत ने यूएस एक बड़ी डील की है जिसमें वो सत्तर हजार से ज्यादा बंदूकें खरीदेंगी। अगली बड़ी खबर सामने ये आ रही है कि जय शाह को आईसीसी का चेयरमैन बना दिया गया है। जी हां, आपको बता दें कि भारतीय टीम के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह ने जय शाह को निर्विरोध आईसीसी चेयरमैन बनने पर बधाई दी है। शाह एक दिसंबर को निर्वर्तमान चेयरमैन न्यूजीलैंड के बासठ वर्षीय ग्रेग बार्कले को बदलकर उनकी जगह लेंगे, जिन्होंने लगातार तीसरी बार दावेदारी नहीं करने का फैसला लिया है। इसके साथ ही आपको यह बता दें कि लंदन में अपने परिवार के साथ समय बिता रहे कप्तान विराट कोहली ने जय शाह की सफलता की कामना की है। बुमराह को भरोसा है कि जय शाह नए पद के साथ क्रिकेट को एक ऊंचे स्तर पर लेकर जाएंगे। अगली बड़ी खबर सामने ये आ रही है कि मंकी पॉक्स वायरस के चलते डब्ल्यू एच ओ ने एक बड़ा ऐलान किया, एक बड़ी वार्निंग जारी की है। आपको बता दें, एमपॉक्स के बहुत सारे केसेस भारत में निकलकर सामने आ रहे थे, जिसके बाद डब्ल्यू एच ओ ने एक बड़ा ऐलान जारी किया है। विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ ने मंकी पॉक्स को लेकर एक बड़ी चेतावनी जारी की है। डब्ल्यू एच ओ ने इसे public health emergency of international concern यानी कि P H I E C घोषित किया है, जो खतरे का सबसे ऊंचा लेवल है। भारत भी इस खतरे को देखते हुए अलर्ट मोड पर आ गया है। आपको इसके साथ ही ये भी बता दें कि केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री की अध्यक्षता में शनिवार, यानी कि पिछले शनिवार को एक बैठक हुई थी, जिसमें इस सावधानी को नजरअंदाज ना करते हुए इसको ध्यान में रखकर बड़े कदम उठाने का फैसला किया गया था। आपको बता दें, बड़े कदमों में सबसे बड़ा कदम यही होगा कि जितने भी बंदरगाह हैं, एयरपोर्ट है, वहां पर चिकित्सालय होंगे और जो भी आने जाने वाला व्यक्ति होगा उसका चेकअप किया जाएगा और अगर उसको कोई भी लक्षण ऐसा देखने को मिलेगा उसमें, तो उसको जल्द से जल्द अस्पताल में भर्ती करवाया जाएगा। इसी के साथ हमारी News Bulletin खत्म होती है। आप बने रहिए Khabari Lal TV के साथ हर रोज ऐसी जानकारियां पाने के लिए। धन्यवाद।